दोस्तों अगर आपको लोन की जरूरत पड़ गई है और कहीं से भी आपको लोन नहीं मिल रहा है तो अब आप सीधे गवर्नमेंट से लोन ले सकते हैं। ये दोस्तों प्रोसेस बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, बिना कोई गारंटर के, बिना पैन कार्ड के तुरंत आपको लोन मिल जाएगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि सबसे कम ब्याज पर आपको लोन मिलेगा। मतलब कि बैंक वाले काफ़ी ज़्यादा ब्याज लेते हैं, लेकिन यहाँ पर दोस्तों सरकारी लोन जो है इसमें आपको सबसे कम ब्याज लिया जाएगा। ठीक है, तो कैसे आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे, पूरा प्रोसेस क्या है, चलिए मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखा देता हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना।
दोस्तों गवर्नमेंट से लोन लेने के लिए सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके इस वाले पोर्टल पर चले आना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो लाखों लोगों ने दोस्तों यहाँ से लोन लिया है इस पोर्टल से और सबको लोन मिल भी गया है। लोग जो है यहाँ पर रीपेमेंट वगैरह भी कर रहे हैं। ठीक है, पूरा का पूरा आप यहाँ पर नंबर देख सकते हैं कितना ज़्यादा लोगों ने यहाँ से लोन लिया है। ठीक है, यहाँ पर बिना गारंटी के लोन मिल जाता है। दस हज़ार का लोन ले सकते हैं, बीस हज़ार का लोन ले सकते हैं, पचास हज़ार का लोन ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको बिना पैन कार्ड, बिना गारंटी के आसानी से गवर्नमेंट लोन दे देगी। अब यहाँ पर लोन लेने के लिए अप्लाई एलओआर कम लोन यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पे जैसे आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद नीचे जो कैप्चा कोड दिया है इसे यहाँ पर टाइप करना है। रिक्वेस्ट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उसे आपको यहाँ पर टाइप कर देना है इस प्रकार से। उसके बाद वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। जिसके बाद दोस्तों आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। आप देखेंगे चार स्टेप में अप्लाई करके आप यहाँ से जो है लोन ले सकते हैं। ठीक है, अब फर्स्ट स्टेप में दोस्तों आप देखेंगे तो आपके पास आधार कार्ड जरूर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से आधार कार्ड से ही लोन मिल रहा है। ठीक है, तो आधार कार्ड मैंडेटरी है, इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, चल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों अब आपको अपना वेंडर कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, सी एन डी दो ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, तो सिलेक्ट करेंगे अपना वेंडर कैटेगरी। उसके बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आपके सामने दूसरा ऑप्शन आ जाता है। ठीक है, अब इस दूसरे ऑप्शन में आप देखेंगे तो नीचे दोस्तों आपका जो मोबाइल नंबर है ये आ जाता है, जिससे आपने यहाँ पर लॉगिन किया है। ठीक है, अब आपको क्या करना है, आधार वेरिफिकेशन के लिए अपना आधार नंबर टाइप करना है, कैप्चा कोड यहाँ पर डालना है। उसके बाद वेरीफाई विथ ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, उससे आपको यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद वेरीफाई कर लेना है। जैसे आप वेरीफाई करेंगे आपका जो आधार कार्ड है दोस्तों ये वेरीफाई हो जाएगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, आधार वेरीफाई करने के बाद नीचे आना है। अब यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, आप जिस भी स्टेट से हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो डिस्ट्रिक्ट है उसे सेलेक्ट करना है। यहाँ पर name of the ULB select कर लेना है। वार्ड नेम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद वार्ड नंबर दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे, यहाँ पर अगर आप सीआईजी के मेंबर हैं तो ऐसे में आपको यहाँ पर यस करना होगा, नहीं तो आप इसे नो पर रहने देंगे। अगर आप मेंबर हैं जेएलजी के तो यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो इसे भी आपको नो रखना है। ठीक है, जिसके बाद आपके आधार कार्ड से आपका यहाँ पर नेम आ जाता है। अब आपको यहाँ पर फादर नेम टाइप कर देना है। डेट ऑफ बर्थ भी ऑटोमेटिक आ जाएगा आधार कार्ड से। यहाँ पर मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर आ जाएगा। जेंडर आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर सोशल कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, इस प्रकार से। जिसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे आना है। अगर आप दिव्यांग हैं, आपके अंदर कोई डिसेबिलिटी है तो यस करेंगे, नहीं तो इसे आपको नो रखना है। अगर आप माइनॉरिटी के अंदर आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो इसे भी आपको नो रखना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो केवाईसी डॉक्यूमेंट है, टोकन नंबर जनरेट हो जाता है। अब यहाँ पर आपको अपना voter ID card number type कर देना है, जो भी आपका वोटर आईडी कार्ड नंबर है। जिसके बाद नीचे आएंगे। अब अगर आपके पास फैमिली है, यानी कि अगर आप सिंगल सेलेक्ट करेंगे तो फैमिली का डिटेल यहाँ पर नहीं डालना होता है, ठीक है। अगर आप सिंगल है तो फैमिली का डिटेल डालने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर हम डाल भी नहीं सकते, क्लिक करेंगे क्लिक नहीं होगा, तो इसे आपको यहाँ पर छोड़ देना है, ठीक है। यहाँ पर ये सब सेलेक्ट नहीं होगा, जो मैरिड है उनको डिटेल डालना पड़ेगा। उसके बाद नीचे आएंगे। अब यहाँ पर आपका एड्रेस आ जाता है आपके आधार कार्ड से, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब आपको यही अगर आपका करेंट एड्रेस है तो यहाँ पर बस आपको चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है, आपका यहाँ पर एड्रेस आ जाएगा, ठीक है। तो यही एड्रेस है तो सेम क्लिक करेंगे, नहीं तो आप मैनुअली टाइप कर लेंगे। अब यहाँ पर वेंडिंग एक्टिविटी सेलेक्ट करना है, नेम ऑफ एक्टिविटी, तो सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप सेलेक्ट कर लेंगे कि क्या है वेंडिंग का एक्टिविटी और यहाँ पर प्लेस ऑफ वेंडिंग, वो आप यहाँ पर अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद ड्यूरेशन ऑफ वेंडिंग, कौन से समय से जो है ये काम हो रहा है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर वेंडिंग डे आता है, किस किस दिन दोस्तों आप ये वेंडिंग का काम कर रहे हो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। अगर पूरे हफ्ते करते हो तो ऑल डेज आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। टाइमिंग यहाँ पर आपको बताना है कितने बजे से कितने बजे तक दोस्तों आप जो है ये वेंडिंग का काम करते हो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर लोकेशन एरिया ऑफ वेंडिंग आपको यहाँ पर बताना है कि जो लोकेशन है वो कहाँ पर है, ठीक है, वो यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद उसके नियर बाय जो लैंडमार्क है वो आप यहाँ पर टाइप कर देंगे। पिन कोड आपको यहाँ पर टाइप करना है जहाँ पर आप वेंडिंग का काम करते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रूफ एज अ वेंडर, आप वेंडर हैं उसका प्रूफ आपको यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट है, बैंक पासबुक है, तो ऐसे में दोस्तों आपको ये देना पड़ेगा, ठीक है। तो सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पर यस कर देंगे। अगर आपके पास ये है तो काम हो जाएगा। बाकी ये सभी डॉक्यूमेंट मान लीजिए आपके पास है तो दे सकते हैं, अगर नहीं है तो सिंपली आपको यहाँ पर नो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आप यहाँ पर देख लीजिए मेरे पास ये सभी डॉक्यूमेंट नहीं है तो हम यहाँ पर जो है नो सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर आपके पास है तो यस सेलेक्ट करके दे सकते हैं। उसके बाद टोटल मंथली इनकम वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, जो भी आपका टोटल मंथली इनकम है। बैंक अकाउंट डिटेल देना है जिसमें आपको लोन मिलेगा, तो बैंक का नेम आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे इस प्रकार से। आईएफएससी कोड आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। यहाँ पर नेम ऑफ ब्रांच आपको सेलेक्ट करना है, अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों नीचे आना है।
और यहाँ पर अगर आपका इससे पहले भी कोई लोन चल रहा है तो उसके बारे में यहाँ पर आपको डिटेल देना होगा, अगर नहीं चल रहा है तो ये ऑप्शन आप छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद बस आपको यहाँ पर नीचे आना है और अपना लोन के बारे में बताना है कि आपको कितने का लोन चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको देखने को मिल जाता है फर्स्ट टर्म में आप पाँच हज़ार से दस हज़ार तक का लोन ले सकते हैं, यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। और अगर आप सेकेंड टर्म में लोन लेते हैं तो आपको बीस हज़ार तक लोन मिलेगा और अगर आप तीसरे टर्म में लोन लेंगे तो आपको पचास हज़ार का लोन मिलेगा, जो कि छत्तीस महीनों के लिए मिलता है, ठीक है। यहाँ पर बताया गया कितने कितने महीने के लिए आपको लोन मिलेगा। तो हम फर्स्ट टर्म में लोन ले रहे हैं तो हम यहाँ पर दस हज़ार का लोन लेने वाले हैं, तो यहाँ पर हम दस हज़ार जो है टाइप कर देते हैं, ठीक है। आप यहाँ पर देख लीजिए। तो इसी प्रकार से आपको टाइप करना है। अब लोन का पर्पस बताना है, लोन क्यों ले रहे हैं वो आपको यहाँ पर इस तरह से सेलेक्ट करना है। उसके बाद सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे आप तीसरे स्टेप में आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपका फोटो आपके आधार कार्ड से आ जाता है ऑटोमेटिक। अब आपको यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट या फिर पासबुक अपलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पर अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे तो वन एम बी का फाइल का साइज रहना चाहिए, अपलोड करना है। उसके बाद सबमिट कर देना है। आपके सामने दोस्तों फोर्थ स्टेप आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है कि क्या आप अपने मतलब कि प्रीफर्ड लेंडर से लोन लेना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर बैंक सेलेक्ट करना है, किस बैंक से आप लोन लेना पसंद करेंगे, ठीक है, इस प्रकार से। और यहाँ पर आप ब्रांच भी सेलेक्ट कर सकते हैं, किस ब्रांच से आपको लोन लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शन है, इसे छोड़ देना, यहाँ पर एग्री कर लेना है, I agree. उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पर सबमिट का बटन दिया है, इसी पर क्लिक करके आपको सबमिट कर देना है। आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आपको एप्लीकेशन नंबर मिलेगा तो इसे आपको संभाल कर रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों ये होने के बाद डन का जो बटन दिया हुआ है इसी के ऊपर आपको जो है क्लिक करना है। उसके बाद इस तरह से आपके सामने पूरा जो है स्टेटस आ जाता है। अभी फ़िलहाल हमारा जो स्टेटस ये पेंडिंग में है क्योंकि अभी अभी हमने दोस्तों सबमिट किया है, ठीक है। अब जैसे ये अप्रूव हो जाएगा उसके बाद दोस्तों हमें जो है लोन मिल जाएगा, समझ गए। लोन आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा, उसी से जो है आपका ईएमआई भी कटेगा। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पर सबसे कम ईएमआई में आसानी से लोन ले सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों आपको गवर्नमेंट द्वारा लोन मिलता है कम से कम डॉक्यूमेंट में। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।